Hello everyone, welcome back to the revision related videos on GST. और हम जो सॉल्व कर रहे हैं, हम सॉल्व कर रहे हैं GST का पेपर। तो GST के पेपर में जो काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे थे उसको हम डिटेल में सॉल्व कर रहे हैं, डिटेल में डिस्कस कर रहे हैं। तो अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो तो इसके पहले के क्वेश्चंस के वीडियोस आपको चैनल पे मिल जाएंगे, वो भी जाके देखिए ताकि आपका पूरा GST जो है वो रिवाइज हो जाएगा। तो क्वेश्चन कुछ इस तरीके से पूछा गया था। एक टाइम ऑफ सप्लाई का क्वेश्चन टू बी में भी आया था और टू डी में भी आया था। तो टू डी में जो क्वेश्चन पूछा था वो कुछ अलग टाइप का था, जिसमें date of supply of services, ये नॉर्मल ये नॉर्मल कैटेगरी के क्वेश्चन जो है वो है, date of supply of service है, डेट ऑफ इनवॉइस है एंड डेट ऑफ पेमेंट है। तो इसके जो भी पॉइंट्स है इसमें आपको क्या याद रखना है, इसमें आपको एक थर्टी डेज़ का कॉलम बनाना पड़ेगा। थर्टी डेज़ तो काफ़ी सिंपल है। थर्टी डेज़ का कॉलम बनाना है, बनाना है कैसे, देखो date of supply of service क्या है, date of supply of service है बारह अक्टूबर, ठीक है, बारह अक्टूबर से लेके बारह नवंबर, तो हम बारह नहीं लिखेंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे ग्यारह नवंबर, ग्यारह नवंबर ट्वेंटी टू। फिर आठ ग्यारह दो हज़ार बाईस, तो आठ ग्यारह से आठ बारह, तो हम आठ नहीं लिखेंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे सात बारह दो हज़ार बाईस। एक महीना आगे जाना है, thirty days. Ten eleven, ten eleven से टेन ट्वेल्व, तो हम इधर लिखेंगे nine twelve two thousand twenty two. फिर सेवनटीन इलेवन, सेवनटीन इलेवन मतलब यहाँ पे आएगा sixteen twelve two thousand twenty two. फिर टेन इलेवन, टेन इलेवन मतलब यहाँ पे आएगा आपका nine twelve two thousand twenty two. Fifteen eleven यहाँ पे आएगा fourteen twelve two thousand twenty two. Twenty three eleven तो यहाँ पे आएगा twenty two twelve two thousand twenty two. Twenty five eleven मतलब यहाँ पे आएगा twenty four twelve two thousand twenty two. काफ़ी सिंपल है, don't get confuse with this points. Six December, six December मतलब यहाँ पे आएगा फिफ्थ जनवरी दो हज़ार तेईस। फिर नाइन इलेवन, नाइन इलेवन मतलब यहाँ पे आएगा eight twelve two thousand twenty three. देखो अभी आपको करना क्या है, ये रूल ध्यान से समझ लेना, ये अगर समझ गए तो ये टाइप के क्वेश्चंस आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे। And that is what, that is nothing but that is the thirty days period. तो मैंने क्या किया, सबसे पहले मैंने ये जो date of supply of services था इस कॉलम से ये थर्टी डेज का पीरियड जो है वो कैलकुलेट कर लिया है, ठीक है। अभी आपको करना क्या है, बहुत ही सिंपल है। अभी आपको करना क्या है, देखो बारह अक्टूबर ये डेट है और ये यहाँ पे ग्यारह अक्टूबर सॉरी ग्यारह नवंबर की डेट है। अब इतना करने के बाद आपको क्या करना है, आपको ये देखना है कि जो इनवॉइस है, ये इनवॉइस जो है, इनवॉइस मतलब बिल, ये जो इनवॉइस है, क्या ये इनवॉइस इस डेट के, ये थर्टी डेज के पीरियड के पहले बनाया है कि बाद में बनाया है। इसका मतलब क्या है, कि एक नवंबर जो यहाँ पे डेट दिख रहा है इनवॉइस का, ये बिल, ये आपने थर्टी डेज के पीरियड के पहले बनाया कि बाद में बनाया। तो देखो ग्यारह नवंबर, एक नवंबर, इसका मतलब आपने इनवॉइस जो है इस थर्टी डेज के जो पीरियड से पहले ही बनाया। तो पहले अगर इनवॉइस बनाएंगे तो उसके लिए बिफोर के कंडीशंस अप्लाई होंगे। Let me repeat again, ध्यान से देखिए, लिख के रखे। अगर आप पहली बार टाइम ऑफ सप्लाई सीख रहे हैं तो ध्यान से लिख के रखे। देखो कैसा है रूल, अगर आपने इनवॉइस थर्टी डेज के पीरियड के पहले बनाया होगा तो रूल कहता है, रूल कहता है बिफोर का। तब रूल क्या है, इनवॉइस और पेमेंट विचेवर is earlier. क्या रूल है, इनवॉइस और पेमेंट विचेवर is earlier. तो हमने इनवॉइस जो है एक नवंबर को बनाया और हमारा लास्ट डेट था इनवॉइस बनाने का ग्यारह नवंबर, तो ग्यारह नवंबर से पहले इनवॉइस बनाया तो हम बिफोर का रूल अप्लाई करेंगे। लेकिन अगर आपने इनवॉइस बाद में बनाया, देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे आप ट्वेंटी नाइन की डेट देखो, यहाँ पे ट्वेंटी नाइन इलेवन है, यहाँ पे ट्वेंटी फोर ट्वेल्व है, तो ये भी बिफोर का ही कंडीशन है। ये देखो ये वाला कंडीशन आफ्टर का दिख रहा है, पंद्रह दिसंबर आठ दिसंबर दिख रहा है आपको यहाँ पे, फिफ्टीन दिसंबर एंड एट दिसंबर। तो फिफ्टीन दिसंबर और एट दिसंबर में अगर हम देखें तो ये जो आपने इनवॉइस बनाया है ये आठ दिसंबर के बाद में बनाया है, बराबर, आठ दिसंबर के बाद में बनाया है आपने इनवॉइस। तो क्या करेंगे ऐसे केस में हम, ऐसे केस में हम कौन सा रूल अप्लाई करेंगे, ऐसे केस में हम आफ्टर का रूल अप्लाई करेंगे। ठीक है, बहुत सिंपल है। बिफोर का रूल क्या कहता है, इनवॉइस और payment whichever is earlier. After का रूल कहता है सप्लाई ऑफ सर्विसेज, ये जो पहला कॉलम है ना आपका सप्लाई, सप्लाई ऑफ सर्विसेज और पेमेंट विचेवर इज अर्लियर। तो अगर बिफोर बनाया होगा तो इनवॉइस और पेमेंट विचेवर इज अर्लियर, अगर आफ्टर बनाया होगा तो supply of services and payment whichever is earlier. तो चलते हैं सीधा आंसर पे। देखो इसमें कैसा है, बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है। तो इसमें इनवॉइस अगर बिफोर बनाया है तो येस, और अगर इनवॉइस आफ्टर बनाया है तो नो। और इस बेसिस पे आपको क्या करना है, रूल याद रखना है। रूल क्या था बिफोर का, जब बिफोर रहेगा तब आपको क्या करना है याद, इनवॉइस और पेमेंट विचेवर इज अर्लियर। और अगर आपका आफ्टर है, आफ्टर, तो आपको याद क्या रखना है, सप्लाई ऑफ सर्विसेज और payment whichever is earlier. देखो यहाँ पे यस है तो इनवॉइस और पेमेंट, ये इन दोनों को कंपेयर किया जाएगा, इन दोनों को, और फिर आपका टाइम ऑफ सप्लाई आएगा। और जहाँ पे नो है देखते हैं, देखो नो है तो हमको क्या कंपेयर करना है, नो है तो इनवॉइस को पेमेंट से कंपेयर करना है, दस ग्यारह बाईस ग्यारह तो दस ग्यारह आएगा। जहाँ पे यस है तो यस है तो इन दोनों को कंपेयर करना है, और जहाँ पे नो है, नो है तो इन दोनों को कंपेयर करना है, फर्स्ट कॉलम को थर्ड के साथ, ठीक है। ये फर्स्ट कॉलम, ये सेकंड कॉलम, ये थर्ड कॉलम, ठीक है। जहाँ पे भी यस है, यस, यस मतलब क्या है, इनवॉइस बिफोर बना है। वो यस कैसे आया मैंने अभी आपको सिखाया है। यस रहेगा तो आपको क्या करना है, second column and third column, इनके डेट्स देखो, इनमें से अर्लियर वाला डेट ले लो, ठीक है। और अगर जहाँ पे आपको नो दिख रहा है, नो में क्या करेंगे, फर्स्ट कॉलम और थर्ड कॉलम, इनके डेट्स देखो, इनमें से अर्लियर का लिखो। तो this will be the time of supply. दोनों वैरायटीज हमारे सॉल्व हो चुके हैं। लास्ट सेशन में हमने वो पिछला सेशन में जो हमने सीखा था वो सिंपल था, उसमें हमें पेमेंट इग्नोर करना था। इसमें हमने नॉर्मल केसेस वाले में इनवॉइस और payment which ever is earlier और सप्लाई और services of payment whichever is earlier, ऐसा आपको ढूंढना है। कैसे डेट्स लिखने हैं वो मैंने भी आपको सिखाया है। तो ये हमारा टाइम ऑफ सप्लाई का पार्ट हो चुका है कंप्लीट। टू डी भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, इसमें से आपकी कुछ चीज़ें रिवाइज हुई है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स में शेयर करें ताकि उनको भी ये जो रिविजनरी सेशंस है उसका बेनिफिट मिल पाए। Thank you very much from this session. Bye bye, take care.